Hello friends, welcome to Success Dreamers The Avengers. और आज की क्लास में हम बच्चों करने वाले हैं आपका जो मैक्रो इकोनॉमिक्स थी उसका chapter number four measurement of national income, उसका पार्ट थ्री। जी हाँ बच्चों, पार्ट टू में मैंने आपको मेजरमेंट ऑफ नेशनल इनकम का एक मेथड कराया था जिसे हम कहते हैं Valueaddedmethod. आज की क्लास में बच्चों हमें करना है इसका दूसरा मेथड। दूसरा मेथड माने Incomemethod, ठीक है। तो बच्चों Incomemethod जो होता है इसका संबंध किस चीज़ से है? इस मेथड में हम क्या करते हैं, जो नेशनल इनकम कैलकुलेट करते हैं, national income is calculated by adding the factor income, ठीक है। तो फैक्टर इनकम को ऐड करके हम नेशनल इनकम को कैलकुलेट करते हैं। आज की वीडियो में जो है मैं आपको जल्दी जल्दी पढ़ाऊंगा, ज़्यादा हम जो है यहाँ वहाँ की बातें नहीं करेंगे। हम जो है दो मेथड्स करने वाले हैं, Incomemethod भी मैं आपको आज की क्लास में कराऊंगा और Expendituremethod भी। मेरा मेन फोकस ये है कि मैं आपको दोनों मेथड्स के फॉर्मूले अच्छे से समझा दूं, क्योंकि फॉर्मूले अगर आप एक बार समझ जाते हैं तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन करने में आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली, ठीक है। तो जो Incomemethod होती है बच्चों, Incomemethod में क्या होता है? अब Incomemethod में हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम निकालते हैं स्टेप वन में, स्टेप वन में बच्चों निकालते हैं डोमेस्टिक इनकम। डोमेस्टिक इनकम को क्या कहते हैं, एनडीपी एट एफसी। अब डोमेस्टिक इनकम निकालने के लिए हमको बच्चों तीन चीज़ों को जोड़ना पड़ता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा तीन चीज़ों को। पहली तो होती है कंपनसेशन टू एम्प्लॉयज़, ठीक है। दूसरी चीज़ ऑपरेटिंग सरप्लस, और तीसरी चीज़ जो होती है वो होती है हमारी बच्चों mixed income of self employed. तो पहले स्टेप में हम क्या करते हैं, कंपनसेशन टू एम्प्लॉयज़, मतलब कर्मचारियों को मिलने वाला जो पारिश्रमिक है या वेतन है वो लेते हैं, प्लस में ऑपरेटिंग सरप्लस परिचालन अधिशेष वो लेते हैं, और तीसरा mixed income of self employed. इन तीनों को हम ऐड कर देते हैं। इन तीनों को ऐड करने पे क्या आता है हमारा डोमेस्टिक इनकम। अब ये क्या होता है ये भी मैं आपको भी डिटेल में बताऊंगा, थोड़ा सा आप जो है सब्र बना के रखिए। फिर आता है स्टेप टू। स्टेप टू में बच्चों क्या करते हैं, हम निकालते हैं नेशनल इनकम।
नेशनल इनकम। तो नेशनल इनकम निकालने के लिए हम क्या करते हैं, हमारा जो एन डी पी एफ सी था जिसे हम डोमेस्टिक इनकम कहते हैं, इसमें किस चीज़ को ऐड कर देते हैं, इसमें ऐड कर देते हैं एन एफ आई ए, मतलब net factor income from abroad, ठीक है। तो ये दो स्टेप होते हैं Incomemethod में जिसका इस्तेमाल करके आप जो है सिंपली अपनी नेशनल इनकम जो है उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। अब बात आती है कि भाई ये कंपनसेशन टू एम्प्लॉयज़ क्या होता है, ऑपरेटिंग सरप्लस क्या होता है, mixed income of self employed क्या होता है, इसके पार्ट्स कौन-कौन से होते हैं, क्योंकि बेसिकली ये चीज़ आपको इस मेथड में दिमाग में रखनी पड़ती है, ध्यान रखनी पड़ती है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आप जो है वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए। इसके बाद हम चलते हैं आगे। तो बच्चों सबसे पहले जो आता है आपका compensation to employees. Compensation to employees मतलब होता है जो आपके फैक्ट्री में काम करने वाले, आपके कंपनी में काम करने वाले, जो कारखाने में काम करने वाले वर्कर्स हैं, उसको जो आप मुआवजा देते हैं उसको कहते हैं कंपनसेशन टू एम्प्लॉयज़। अब इसके टाइप कौन-कौन से हो सकते हैं बच्चों? वेजेस की फॉर्म में हो सकता है, सैलरी की फॉर्म में हो सकता है, ठीक है, बोनस की फॉर्म में हो सकता है, या फिर contribution by employer in social security भी हो सकता है, ठीक है, या फिर आपकी पेंशन भी हो सकती है। लेकिन बच्चों याद रखना है कि वो पेंशन जो है वो रिटायरमेंट पेंशन होनी चाहिए। इसके बाद आता है ऑपरेटिंग सरप्लस। ऑपरेटिंग सरप्लस को हम कहते हैं हिंदी में परिचालन अधिशेष। मतलब जब आप किसी चीज़ का प्रोडक्शन करते हैं तो उसमें आपको लेबर के साथ साथ, ठीक है, लैंड, कैपिटल और एंटरप्रेन्योरशिप देनी पड़ती है, यूज़ करनी पड़ती है, ठीक है। लेबर को तो आपने पे कर दिया कंपनसेशन, उसके अलावा जो पेमेंट आप देते हैं उसे कहते हैं ऑपरेटिंग सरप्लस। अब इसमें हमको कौन-कौन सी चीज़ें ऐड करनी पड़ती है बच्चों? एक तो होता है आपका रेंट, ठीक है, रेंट को हम रॉयल्टी भी कहते हैं, प्रॉफिट हो गया, और एक होता है आपका बच्चों इंटरेस्ट, ठीक है। अब एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि भाई अगर प्रॉफिट कभी-कभी ना दिया हो तो प्रॉफिट के तीन हिस्से आपको मिल सकते हैं। प्रॉफिट के तीन हिस्से होते हैं, एक तो होता है डिविडेंड। डिविडेंड का मतलब प्रॉफिट का वो हिस्सा जो हम शेयर होल्डर्स को दे देते हैं, लाभांश कहते हैं। दूसरा होता है Undistributed profit. Undistributed profit का मतलब बच्चों होता है रिटेन्ड अर्निंग, या इसको बच्चों हम कॉरपोरेट सेविंग भी कहते हैं। मतलब प्रॉफिट का वो हिस्सा जो एक कंपनी बचा लेती है ताकि उसका इस्तेमाल फ्यूचर में कर सके, जिसे हम रिजर्व भी कहते हैं, ठीक है। और तीसरा हिस्सा होता है बच्चों आपका कॉरपोरेट टैक्स। तो अगर प्रॉफिट आपको ना दिया हो तो प्रॉफिट के तीन हिस्से दिए जा सकते हैं, उनको जोड़ के प्रॉफिट निकालेंगे। देन इसको operating surplus, compensation to employees, और तीसरी चीज़ जो होती है बच्चों अब आपकी होती है mixed income. Mixed income of self employed का मतलब उन लोगों की इनकम जो किसी और के पास काम नहीं कर रहे, वो अपना खुद का काम कर रहे हैं। जैसे मैं अपना खुद ट्यूशन पढ़ा रहा हूँ, या कोई अपनी कोई छोटी दुकान चला रहा है, किसी कोई अपनी सब्जी की उसने शॉप लगा रखी है, तो उन लोगों को होने वाली जो इनकम होती है, सॉरी, उसे कहा जाता है mixed income of self employed, ठीक है। तो अब ये, ये और ये, ठीक है, compensation to employees, operating surplus और mixed income of self employed, इनको आपने ऐड कर दिया तो आपके पास क्या आ जाएगा, आपके पास आ जाएगा बेटे डोमेस्टिक इनकम। और डोमेस्टिक इनकम में आपने एन एफ आई जोड़ दिया तो आपके पास आ जाएगा नेशनल इनकम। तो ये था आपका फॉर्मूला किसका, Incomemethod का। अब इसके बाद हम चलते हैं बच्चों Expendituremethod पे। अभी मैं आपको Incomemethod और Expendituremethod के फॉर्मूले अच्छे से समझा रहा हूँ, कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ। अब इसके बाद मैं आपको प्रैक्टिकल भी कराऊंगा, तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा कि सिर्फ फॉर्मूले फॉर्मूले चल रहे हैं। अभी तो सिर्फ आप एक काम कीजिए कि भाई ये फॉर्मूले जो हैं इनको नोट करते रहिए और जो मैं आपको बता रहा हूँ उसको आप समझते रहिए, ठीक है। तो अब ये तो हो गया हमारा Incomemethod. अब इसके बाद हम बच्चों चलते हैं अगले मेथड पे। अगला मेथड जो है हमारा उसे हम कहते हैं, उसे हम कहते हैं बच्चों Expendituremethod. Expendituremethod, Expendituremethod कहने का मतलब बच्चों हिंदी में कहते हैं इसको हम व्यय विधि। अब एक्सपेंडिचर का मतलब क्या होता है, खर्चा। और जो एक्सपेंडिचर होता है, जो खर्चा होता है, जब हम नेशनल इनकम निकाल रहे होते हैं तो Expendituremethod में हम सिर्फ फाइनल एक्सपेंडिचर को ही काउंट करते हैं। कभी भी हम इंटरमीडिएट एक्सपेंडिचर जो होता है हमारा, जिसे हम कहते हैं मध्यवर्ती खर्चा, उसको काउंट नहीं करते हैं, ठीक है। तो अब इस मेथड में क्या होता है ज़रा देखिए आप।
हम्म तो अब इस मेथड में क्या होता है, देखिए अब इस मेथड में जब हम नेशनल इनकम निकालते हैं, ठीक है, तो इस मेथड में नेशनल इनकम निकालने के लिए हमको चार स्टेप फॉलो करने पड़ते हैं। अभी सिर्फ मैंने बोला कि आपको कि जो चीज़ें मैं करा रहा हूँ उसको समझिए और फॉर्मूले जो है उसको साथ साथ नोट करते जाइए। प्रैक्टिकल क्वेश्चन जब मैं आपको कराऊंगा आपको एकदम अच्छे से चीज़ें समझ में आ जाएगी। Expendituremethod में बच्चों क्या करते हैं, पहले स्टेप में हम निकालते हैं जीडीपी एमपी। अब जीडीपी एमपी कैसे निकालते हैं, इसके लिए हमने एक फॉर्मूला बनाया, प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन Expenditure, ठीक है, plus government final consumption expenditure plus investment expenditure plus net export. तो ये चीज़ें आपने ऐड करनी है, प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन Expenditure बच्चों, government final consumption expenditure, investment expenditure और नेट एक्सपोर्ट। तो जीडीपी एमपी आ गया। ये चीज़ें क्या होती है वो मैं आपको अभी बताऊंगा। दूसरे स्टेप में हम आ जाते हैं किस पे, एनडीपीएफसी पे। एनडीपीएफसी आपका क्या होता है बच्चों, आपको मैंने पहले बताया था डोमेस्टिक इनकम। वो निकालने के लिए बैलेंसिंग कर दीजिए, GDP MP minus depreciation minus NIT. और जो तीसरा स्टेप होता है आपका आखिरी वाला, उसमें हम निकालते हैं एनएनपी एट एफसी, मतलब नेशनल इनकम। तो वो निकालने के लिए आप क्या करते हैं बच्चों, एनडीपीएफसी लेते हैं, उसमें ऐड कर देते हैं एनएफआईए, मतलब net factor income from abroad. तो अब देखिए ज़रा, ये तो हो गया। अब ये चीज़ें क्या होती है, प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन Expenditure का मतलब वो खर्चा जो हम लोग कर रहे हैं, मतलब जो हाउस होल्ड सेक्टर, जो परिवार क्षेत्र कर रहा है अपने ज़रूरतों पे, खाने की चीज़ें, कपड़े वगैरह, ट्यूशन हो गया और सारी चीज़ें जो हम अपनी ज़रूरतों पे फाइनल Expenditure करते हैं, उसे कहा जाता है private final consumption expenditure. Then आता है गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन Expenditure, वो खर्चे जो सरकार करती है, जैसे सरकार पुलिस पे खर्चा कर रही है, सरकारी कर्मचारियों को सैलरी दे रही है, ठीक है, या लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने पे जो खर्चा कर रही है, सरकारी अस्पतालों में दवाइयों का खर्चा, मतलब वो सारा फाइनल Expenditure जो सरकार करती है। इन्वेस्टमेंट Expenditure, निवेश व्यय, इसको आपको अच्छे से समझना है, इसको मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा। और एक चीज़ होती है बच्चों आपकी नेट एक्सपोर्ट। तो नेट एक्सपोर्ट निकालने के लिए हम क्या करते हैं, एक्सपोर्ट में से माइनस कर देते हैं इंपोर्ट।
एक्सपोर्ट मतलब निर्यात और इंपोर्ट मतलब आयात। तो निर्यात में से आपने आयात माइनस कर दिया तो आपके पास क्या आ जाएगा, नेट एक्सपोर्ट, ठीक है। अब बात आपकी क्या आती है, बात आपकी ये आती है कि भैया इन्वेस्टमेंट Expenditure क्या होता है, इसको आपको अच्छे से समझना है, क्योंकि अगर आपके Expendituremethod में आपके क्वेश्चंस गलत होते हैं तो वो इसी पॉइंट की वजह से आपके होते हैं, अदरवाइज़ तो आपके क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। तो अब देखिए, इसको पॉज करके बैक करके नोट कर लीजिएगा। अब हम चलते हैं इन्वेस्टमेंट Expenditure, ठीक है। तो जो इन्वेस्टमेंट Expenditure होता है बच्चों, देखो तो इन्वेस्टमेंट Expenditure कभी भी आपको जो क्वेश्चन दिया होगा, क्वेश्चन में कभी भी आपको इन्वेस्टमेंट Expenditure ऐसे नहीं दिया होगा। इन्वेस्टमेंट Expenditure एक्चुअली में इसका नाम कुछ और होता है, इसको हम कहते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन। तो ये आपको इस तरह से दिया होगा, ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन, ठीक है। तो कभी भी इन्वेस्टमेंट Expenditure इस तरह से नहीं दिया होगा, 100 में से 99 टाइम्स वो इस तरह से लिखा होगा ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन। अब अगर ये इस तरह से नहीं दिया हो, मान लीजिए ग्रॉस की जगह क्या लिखा हुआ है, ऐसे लिखा हुआ है ग्रॉस डोमेस्टिक तो लिखा हुआ है, लेकिन इसके आगे लिखा हुआ फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन, मतलब इस तरह से लिखा हुआ है gross domestic fixed capital formation, ठीक है। तो आपको इसमें एक चीज़ और ऐड कर देनी है जिसे हम कहते हैं इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट। इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट कैसे निकालते हैं बच्चों? Closing stock minus opening stock. तो अगर आपको ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन की जगह ग्रॉस फिक्स्ड, मतलब याद रखिए क्वेश्चन में अगर यहाँ फिक्स्ड लिखा हुआ है तो आपको इसको ऐड कर देना है इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट को, ठीक है। अब बच्चों अगर यहाँ पे ग्रॉस की जगह ऐसे लिखा हो नेट डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन, तो आपको उसमें एक चीज़ और ऐड कर देनी है जिसे हम कहते हैं डेप्रिसिएशन, ठीक है। तो इस तरह से इनको ऐड करके आपके पास क्या आ जाएगा इन्वेस्टमेंट Expenditure, इनको ऐड करके आपके पास इन्वेस्टमेंट Expenditure आ जाएगा। और या तो ये इन्वेस्टमेंट Expenditure है और ये तो इन्वेस्टमेंट Expenditure आपका है ही, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, क्योंकि मैंने आपको बताया 9 आउट ऑफ 10 टाइम्स, 10 में से 9 बार आपका Expendituremethod में अगर क्वेश्चन गलत होता है तो वो इसकी वजह से ही होता है। तो इसको आप अच्छे से अपनी कॉपी पर नोट कर लीजिए, ठीक है। तो मैंने अभी आपको Incomemethod के बारे में बताया, Expendituremethod के बारे में बताया, फॉर्मूले बताए, कॉन्सेप्ट थोड़े से समझाए।
अब चलिए, अब हम चलते हैं प्रैक्टिकल क्वेश्चन पे, क्योंकि मेन चीज़ क्या है आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चन, जिससे आपके फॉर्मूले अच्छे से आपको अच्छे से समझ में आ जाएंगे। तो देखिए बच्चों, मैंने आपके लिए ये क्वेश्चन जो है बोर्ड पे लिख दिया। आपके एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन आता है पेपर में वो कुछ इसी तरह से आता है, जिसमें आपसे दोनों मेथड्स के क्वेश्चन एक साथ करवाए जाते हैं। मतलब ऐसे नहीं होगा कि Incomemethod से पूछे Expendituremethod से। जैसे यहाँ बोर्ड पे लिखा है ना, calculate national income using income and Expendituremethod, ठीक है। तो आपको दोनों मेथड का यूज़ करना पड़ेगा यहाँ पे और नेशनल इनकम निकालनी पड़ेगी। तो सबसे पहले बच्चों हम देखिए यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं Incomemethod, ठीक है। तो हमने, मैंने आपको बताया था कि Incomemethod में सबसे पहले हम क्या निकालते हैं। सबसे पहला स्टेप होता है हमारा एन डी पी एफ सी निकालने का। एन डी पी एफ सी कैसे निकालते हैं? कंपनसेशन टू एम्प्लॉयज़ प्लस में ऑपरेटिंग सरप्लस प्लस में मिक्स्ड इनकम, ठीक है। शॉर्ट में मैं यहाँ पे फॉर्मूला लिख देता हूँ। कंपनसेशन टू एम्प्लॉयज़ देखिए कितना बच्चों, बारह सौ। ऑपरेटिंग सरप्लस में देखिए क्या क्या मिलेगा आपको। एक तो सबसे पहले प्रॉफिट है आठ सौ, है ना। प्रॉफिट के नीचे आप जाएंगे तो आपको मिलेगा रेंट चार सौ और रेंट के नीचे आपको इंटरेस्ट मिलेगा छः सौ बीस, है ना, और तो कुछ नहीं है। और इसके बाद mixed income of self employed आपकी सात सौ, इनको अपने ऐड कर देना है। ये हो गया बारह सौ, ये बारह सौ और आठ सौ क्या हो गया आपका, क्या कहते हैं, आठ चार बारह, बारह और छः अट्ठारह सौ बीस, और ये हो गया सात सौ। तो ये हो जाएगा बारह सौ और अट्ठारह सौ कितना हो जाएगा बच्चों, तीन हज़ार, तीन हज़ार सात सौ बीस, ठीक है। अब इसके बाद आपको निकालना है एन एन पी एफ सी। तो आपको पता था बैलेंसिंग करेंगे, एन डी पी एफ सी और प्लस में एन एफ आई ए, तीन हज़ार सात सौ बीस प्लस में एन एफ आई ए बच्चों कितना, माइनस का दो सौ, तो ये आपके आ जाएगा तीन हज़ार एक सौ बीस, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया Incomemethod का यूज़। एक बार दोबारा से, सॉरी हम क्वेश्चन को चेक कर लेते हैं एक बार दोबारा से। एन डी पी एफ सी सबसे पहले हमें निकालना है, कंपनसेशन टू एम्प्लॉयज़ बारह सौ, ठीक है। देन ऑपरेटिंग सरप्लस में बच्चों एक तो प्रॉफिट आ जाएगा, ठीक है। प्रॉफिट के बाद क्या आ जाएगा आपका, रेंट चार सौ, इंटरेस्ट छः सौ बीस, तो ओके। हम्म, तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा गलत कर दिया। सैंतीस सौ बीस जो है इसमें से मेरे को दो सौ माइनस करना है। सैंतीस सौ बीस में से हम जो है माइनस कर देते हैं आपका 200, तो ये आ जाता है आपका 3520, ठीक है। तो ये पहला मेथड हो गया, आई थिंक आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम चलते हैं दूसरे मेथड पे, तो इसको अब हम चलते हैं Expendituremethod पे। थोड़ा सा स्पेस मेरे पास कम है तो आप थोड़ा ध्यान से समझ लीजिएगा। तो इसमें सबसे पहले हम, ये पहला स्टेप था, ये दूसरा स्टेप। तो इसमें पहला स्टेप क्या होता है बच्चों आपका जीडीपी एमपी निकालने का। उसमें private final consumption expenditure, government final consumption expenditure, net export और इन्वेस्टमेंट Expenditure, ठीक है। तो बच्चों देखो प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन Expenditure कितना आपका, ये लिखा हुआ है प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन Expenditure 2000, government final consumption expenditure ये प्राइवेट, ठीक है, गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन Expenditure ये सबसे नीचे दे रखा है 1100, नेट एक्सपोर्ट दे रखा है बच्चों आपका, कहाँ दे रखा है नेट एक्सपोर्ट, ये माइनस का 30। और इन्वेस्टमेंट Expenditure के देखिए यहाँ पे यहाँ लिखा है नेट डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन। तो मैंने आपको बताया था कि अगर नेट दे रखा हो तो उसको ग्रॉस बनाने के लिए हम क्या करते हैं, उसमें डेप्रिसिएशन हम ऐड कर देते हैं। डेप्रिसिएशन कितना बच्चों ये 130, ठीक है। तो ये हो जाएगा 2000 प्लस में 1100 माइनस में 30 प्लस, ठीक है, 700, और इसको हम कर देते हैं बच्चों 770, 800, ये और 900 हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया आपका 900। अब ये 2000, अ, ओके, इसको हम ऐड कर देते हैं, ये हो जाएगा आपका 2000, 3000, 3000 और एक 4000, ये हो जाएगा आपका 3000 में से 30,000 माइनस करें 970, ठीक है। 2000, 3000 और ये 4000, 4000 में से हमने माइनस कर दिया, ठीक है। अब सेकंड स्टेप में हम, अब देखो हम बैलेंसिंग करके डायरेक्ट नेशनल इनकम भी निकाल सकते हैं। हम निकालेंगे एन एन पी एफ सी, तो उसके लिए G D P M P net is equal to gross minus depreciation, जैसा कि आपको बैलेंसिंग में बताया। National is equal to national is equal to domestic plus में एन एफ आई ए, ठीक है, F C is equal to M P minus N I T. तो ये हो जाएगा उनचालीस सत्तर माइनस डेप्रिसिएशन कितना बच्चों, डेप्रिसिएशन आपका 130, एन आई टी जो है सेकंड नंबर पे, ये थर्ड नंबर पे दे रखा है, माइनस का 120 और ये माइनस का 200, ठीक है। माइनस का 200 क्यों, क्योंकि वो आपका माइनस में दे रखा है, अदरवाइज हम उसको प्लस कर देते। तो ये आप इसको करेंगे टोटल तो आपका याद आएगा कितना, 3520। इसको सॉल्व करेंगे आप तो ये आपका आंसर इतना ही आने वाला है। तो ये मैंने आपको दोनों मेथड्स बताए, Incomemethod और Expendituremethod का भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन मैंने आपको बताया, ठीक है। तो ये आपका पार्ट फाइव, क्या कहता है, पार्ट थ्री था, जिसमें मैंने आपको Incomemethod और Expendituremethod के फॉर्मूले बताए और साथ-साथ मैंने उसका एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी बताए ताकि आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ जाए। अब जब मैं आपको इसका नेक्स्ट पार्ट बताऊंगा तो नेक्स्ट पार्ट में भी बच्चों हम इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चन ही करेंगे, Incomemethod, Expendituremethod और Valueaddedmethod के, क्योंकि आपको एक क्लास में कम से कम और प्रैक्टिकल मेथड्स को थोड़ा स्टडी करने की जरूरत पड़ेगी ताकि आपका ये मेथड अच्छे से क्लियर हो जाए, मतलब तीनों चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाए, क्योंकि इसमें से आपका सिक्स मार्क्स का पेपर में क्वेश्चन आता है। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आज ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे में ऐसे आगे भी मैं ऐसे ही वीडियो लेकर आने वाला हूँ। अगर आपको ऐसा लगता है कि वीडियो शेयर करके किसी की हेल्प हो सकती है तो वीडियो आगे शेयर कर दीजिए। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू।